मेरा नाम एफाम अच्छी वाला है और मैं शोचल एक्टिविस हूँ मैं और मेरे फ्रेंड फारुद दाला ने चीफ मिनिस्टर वाब मारश्टा देवंदर पड़नी स्कूल लेटर लिखे अच्छे हैं क्योंकर आजिए उन से रिक्वेस्ट कियें कि मारश्ट्र में जोटें कीया जाए हैं क्योंके इसलाम रिलिजिन में अल्ला की तरफ से कई जानवर स्लोटर करने का बुला गया है उसमें गोट है शीप है काउ है बुलक है और कैमल है लेकिन काउ और बुलक के रूल बैंड आने के बाद मुसलिम लोग काउ और बुलक का स्लोटर करना पूं कर दे अब मुसल्मान के पार सिर्फ एक ही जोच है वो सिर्फ गोड़्ट स्लॉटर कर सकता है और दूसरा भी एक option है मुसलिम होगों के वो खेमल सलॉटर कर सकता है लेकिन इंडिया में कैमल सलॉटर बैंड है औल ओज्वार ओर इंडिया हम से से रिक्वेस्ट कर रहे है कि एक कानूं लाय जाए जुसको अमेंडमेंड Since इसकी वे से सब्सक्राइर हो सकता है और जो अर। हischer हैं अगर मारा के जो फार्मर्म को प्रमोट करें तो गाउंवाऊं ہیں चेजि़स्त ऐह करें तो जबेंद और उसके जो सैलीन करते है, मतलब जो गोश है कैमल का वो बहुत हैल्दी है, उसका जो दूद है वो भी हैल्दी है, उसका यूरी है वो भी हैल्दी है, कई बीमारियों के लिए वो यानि ट्रीटमेंट कर सकते है उसके यूरीन से, तो हर चीज में फाइदे मन है, तो क्यों न कि एक हम्मास के इसका एक्स्पोर्ट भी कर सकते हैं उसका बहुत अच्छा मारजीन है और domestic market भी farmers को मिल सकती है तो ये बहुत फायदे मन्द है इसको promote करना चीए और कुछ कानून में amendment लाना चीए इसके कई फायदे है Thank you very much मेरा नाम फारुक ढाला है मैं social activities हो माहिम से और ये जो camel के बारे में हम लोगों ने chief minister, chief secretary सारी जगाओं के letter लिखा है हम चाहते हैं कि ये जो camel का गोश है इसमें जादा से जादा गोश निकलता है जो गरीबों को काम आता है और जादा से जादा बाच सकते है इसके मिल्ट से भी कहीं फायदे है और इसका यूरिंग है उससे भी कहीं फायदे है फार्मन अबर इसकी बीडिंग जादा करता है तो हम लोग एक्सपोर्ट भी कर सकते हैं हमारी मारस्टर गवर्रमेंट से रिक्वेश्ट है कि इसके स्रेटर हाउस अच्छे से अच्छे बनाए और अच्छे टेक्नोलोजी के साथ में इसको प्रोमोट करें ताकि यहां से जो फाइनशल कंडिशन खराब होते जा रही है इस बिजनस में इसमें फाइनशल कंडिशन इंडिया के अच्छी हो सकती है और इसमें दोनों कॉम का फाइदा है हिंदूों का जो है सेंटिमेंस को तका नहीं लगगा और मुसलमान जो है कंसूम करेंगा और इसमें इंडिया के लिए ज़्यादा फाइदे मन है यह तरका के फॉरिन करंसी भी यहाँ पर आ सकती है यह एक्स्पोर्ट कर सकते है और इसके बीडिंग करने से फार्मर्स को भी ज़्यादा होगा और हम चाहते हैं कि हमने रिक्वेस्ट किये कि जल से जल इसका कोई नती ज़्यादे है और उसकी यूरिंग में भी बहुत सारे फाइदे हैं जो सेंपोस वगेरा बनाने में काम आते हैं हम चाहते हैं कि इस चीज को मारश्टा गर्वर्मेंट गौर करें और इसको अच्छी तरह से इंप्लिमेंट करें ताकि लोगों को बेनेफिट भी हो और कंट करता है तो हमारे रिक्वेश्ट है के कैमल की कुर्वानी को यहां पर पर्मिशन दे दी जाए ताकि यह मसला हल हो जाए और ज्यादा से ज्यादा गरीब हो तक यह गोश्ट पहुंच सके वीडियो पसंद आया है तो लाइक करिए अपने फ्रेंस के साथ शेयर करिए